हवा में लटकी बस चाले की सूज भूश से 32 लोगों की जान हिमाचल परदेश के शिरमोर जिले में चाले की सूज भूश से एक बड़ा हास्ता होने से टल गया और क्रीव 30 लोगों की जान बच गई जानकारी के मुताविक पॉंटा सिलाई नैशनल हाईवे सासो साथ पर बोहराण के पास एक नीजी बस क्रीव 300 मीटर गहरी खाई में गिरने से बाल बाल बच गई चालकनी अधिसूज भुजना दिखाई होती तो बस में स्वारती सियातरी हास से कशकार हो जाते सुकरवार को चार बज़े के करीब पॉंटा साहिव गता धारूड पर एक नीजी बस पॉंटा साहिव से शिलाई की तरफ जा रही थी कफोटा से करीब 10 किलोमेटर दूर बस जैसे बोहराण के पास पहुंची तो बस की स्टेरिंग की रोड तूट गई जिससे बस सटक से नीचे उतर गई बस सटक किनारे लगे पैरापीट को तोड़कर हवा में लटक गई बस काजे से ज़्यादा हिस्सा सटक के बाहर हवा में लटक गया चालक ने होंसला नेक होया और सूज बुच का पीचे देखते हुए ब्रेक पर खड़ा हो गया और बस एक टायर पर टिका गी चालक खुद बस की ब्रेक पर खड़ा रहा और सभी यातिनों को शुरक्षित बाहर निकलने को कहा यात्रियों को कहने की चालक ने सूज बूच दिखाते हुए ब्रेक लगा दे और जब तक सभी यात्री बाहर नहीं उत्रे तब तक अपनी जान जोखी में डाल कर ब्रेक पर खड़ा रहा झाल